उत्तर प्रदेश विधानसभा में योगी सरकार 2.0 का पहला बजट पेश किया गया। वित्त मंत्री सुरेश खन्ना ने इस बजट को पेश किया, जिसमें युवाओं से लेकर महिलाओं, बाल विकास, किसान और रोजगार को लेकर तमाम योजनाओं का खास ख्याल रखा गया है। इस बजट को लेकर अब सीएम योगी आदित्यनाथ की पहली प्रतिक्रिया सामने आई है। सीएम योगी ने इस बजट को लेकर वित्त मंत्री को बधाई दी और कहा कि ये बजट प्रदेशवासियों के लिए खुशियों का द्वार सिद्ध होगा। सीएम योगी आदित्यनाथ ने यूपी के मेगा बजट पर प्रतिक्रिया ट्वीट किया और लिखा कि आत्मनिर्भर पर उत्तर प्रदेश एवं अंत्योदय की संकल्पना की सिद्धि को समर्पित लोक कल्याणकारी बजट के लिए माननीय वित्त मंत्री सुरेश खन्ना को हार्दिक बधाई। वित्तीय वर्ष 2022-23 का ये बजट प्रदेशवासियों के लिए खुशियों का द्वार सिद्ध होगा। इसके साथ ही मीडिया से बात करते हुए सीएम योगी आदित्यनाथ ने कहा कि ये बजट प्रदेश की 25 करोड़ जनता की भावनाओं के अनुरूप प्रदेश के समग्र विकास को ध्यान में रखकर बनाया गया है। बता दें कि बजट पेश होने के बाद मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि यह यूपी की 25 करोड़ जनता की जन आकांक्षाओं को ध्यान में रखकर बनाया गया है। सबसे बड़ी आबादी वाला प्रदेश में समग्र विकास के लिए सरकार का ये बजट पाँच वर्षों का बजट है, जो उज्जवल भविष्य की रूपरेखा तैयार करेगा। सीएम योगी ने कहा कि गरीब, नौजवान, किसान, श्रमिक, महिला और समाज के प्रत्येक तबके को ध्यान में रखकर ये बजट बनाया गया है। साथ ही मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने आगे कहा कि हमने पहले लोक कल्याण संकल्प पत्र के 130 संकल्प में से सत्तानवे संकल्प को पहले बजट में जगह दी है। चौवालीस संकल्प नए हैं। चौवन हजार आठ सौ तिरासी करोड़ रुपए का इंतजाम है। फ्री सिंचाई योजना के लिए सोलर पैनल की व्यवस्था है। गरीब कल्याण योजना के लिए कार्ड जारी करेंगे, जो केंद्र और प्रदेश की योजनाओं से रह गया है उसे लाभ देंगे। बुजुर्ग, पुजारियों और संतों के लिए पुरोहित बोर्ड का गठन का भी फैसला लिया गया है। वहीं दूसरी तरफ योगी सरकार के बजट पर समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव ने कहा कि ये बजट नहीं बंटवारा है। उन्होंने पूछा कि घोषणा पत्र में कहा था किसानों की आय दुगनी हो जाएगी, क्या सरकार बताएगी किसानों की आय दुगनी कब होगी? अखिलेश ने कहा कि महंगाई लगातार बढ़ रही है, बजट आने से गांव में उदासी छाई हुई है। सीएम योगी आदित्यनाथ ने कहा कि बजट में गांव, गरीब, किसान, नौजवान और महिलाओं समेत समाज के हर तबके को ध्यान में रखकर बनाया गया है। यूपी सरकार का ये बजट पाँच सालों का विजन है, जो प्रदेश के समावेशी समग्र विकास के लिए उज्जवल भविष्य तैयार करेगा। उन्होंने कहा कि 2022 विधानसभा चुनाव से पहले बीजेपी की ओर से एक लोक कल्याण पत्र जारी किया गया था। इसमें 130 घोषणाएं की थी, उनमें से सत्तानवे संकल्पों को बजट में स्थान दिया गया है। उन्होंने बताया कि इन योजनाओं के लिए बजट में चौवन हजार पाँच सौ तिरासी करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है। Desk report, DK news.